Hello everyone, Myself Rajmohar Meena, I am previous student and now in this video we discuss about the disorder and GIT GIT means gastrointestinal disorder के बारे आपने इस video में बात करेंगे इसके अंदर आते हैं, पहले हैं, stomach disorder, small intestine के disorder and large intestine के disorder के बारे में बात करेंगे फर्स पर बात करते है, stomach disorder, stomach disorder का उन बोलता है, gastric disorder gastric disorder, gastritis, gastritis के अंदर क्या होता है, in this disorder, inflammation, erection and erosion of the stomach किसी बैक्टरिय या फायरिस के द्वारे इस्टरमा की inner mucosal layer है, उसका inflammation होना या फिर उस इनर मुकोसal layer का erosion या erection हो जाना मतलब उसमें जलन अगए होना, तो उसके करने gastritis होता है या उसी को आपन gastritis बोलते हैं, इसके कोजिस की बात करते हैं कि gastritis के कोजिस के कहते हैं, पहले bacterial and virus infections, for example, hyalicobacter pylory bacteria, इसके दौरे gastritis होता है, bile reflex, bile का वापिस इस टमक के अंदर आने पर gastritis होता है, excessive alcohol use, hyalicol के जादे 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 होता है, अब बात करते हैं कोजिस नेक्स्ट, symptoms, apps की, your status के symptoms घै पर आप्टोमेल,Hello口 tadi,ution ही अंक्तों जादे sa measure, नेक्स बाते में, जादे जादे जादों में, जादे जादी यहाने, इसका इसकी म्गता हुमाइन,olar & बातो होता है, अगला इसकी अगला के serible Inc, जलन होती है तो खाने को य लेंगे गांद लोग क्षेसे पानक फेस्ट प्रिस्न से और शींदरियर से थैंखन से बाइ जाएहगायाया है। लेत्वा करते हैं इंडोस्कोपी में क्या होता है कि अपने के अंदर माउच से कोई ट्यूग ढालते हैं और उसके जो इरोजन हुआ है या इंफ्लामेशन हुआ है इस पार्ट को काट कर भाह निकाल लेते हैं तो इसके लेविट्यम जाज करते हैं तो वो अंदर्वियों प् अगर जैसे एनेमे होगा तो एनेमे के कम योगी तो वह बेड़के टेस्ट को दोबादा चल जाएगा नहीं इह सीम्टरस अइनेमे देखा रहा ह्ना एक के स्टूल्टेसिं में ब्लेक एंटरी स्टूल्स निकलता तो यह से अपन तूल्टेस को दौर पता हगा सकते हैं यह होगे डाइगनेशिश नैस्ट बात है ट्रेटमेंट पहला एंट एसटराइटिस में क्यों होता है इंफ्लामेशन होगा तो उसके करण क्या तो इसे अपने अगा णीजितन पार्ट से एरोजिन निहीं फिरेंन गना देगा। अच्छी एक्शिए अटेक्द में लिए और यह नहीं होगा। तो इससे अगर इंट आशिड देंगे। इससे अपने एफेक्ट कांद कर देगा। तो इससे एब्डोमेयर का पेन अगर नहीं होगा अगर इसमें कोजड एनेमिया है तो अपन विबारत दे सकते हैं यह टेटमेंट हो सकते हैं अवोईडिं होट और स्पाइसी फूड अवादा गरम और चटपटे खाने को अवोईड कर सकते हैं यह टेटमेंट के रुप में गैस्टार्टेस को हो सकते हैं next disorder के बात करते हैं अचलोरडिया यह अभी stomach के disorder चल रहे हैं अचलोरड़ियम क्या होता है in this disorder stomach phase to secret SCL बातों stomach को SCL को secret नहीं कर पाता है stomach का secret नहीं होगा तो कि utaustic secretion होगा उसमें SCL नहीं होगा अगर SCL नहीं होगा तो SCL क्या करता है कि Stemma or intestinal का बैक्टीरल overgrowth होती है उसे कम कर देता है उसे खतम कर देता है तो SCL नहीं होगी तो bacterial overgrowth हो निक्रिश हो जाएगी और SCL क्या करता है यह Pepsinogen को Pepsinogen को Change करता है जिससे protein का Dization होता है प्रोटीन का breakdown होता है अकर वो नहीं होगा तो प्रोटीन का breakdown properly नहीं हो पाएगा यह तो हो गई अब यही कोजेश हो गई कि यह स्टमक के अंतर आयरन को एब्जोब करवाता है अब असील ही नहीं हो तो आयरन अब्जोब नहीं होगा अनिमे हो जाएगा हाना विदाउट एपच्की कर्णिशन आजाएगी नोजी और वुमिटिंग अगए राईजीमिस नहीं हो जाएगा यह होंगे symptoms next बात वहांद द्यायग्टोसिस है इस्टमक पिएस टेस्ट अब जो इस्टमक असीड है तो मैं पहसे नहीं होगा फितंज होगा तो इसका पीएच आपा हो इसेल तो जाकता है अंदैसले स्वूड के लिए नेक्स पार तो बैक्टिरियु एक्राइब दे सकते हैं जो बैक्टिरिय की ग्रोथ को कर दें कि विटामिन विभार अगर ऐनीमिय हुआ है विटामिन विभार्ण, तेमर है दी पर इनिवेटर देंगे तो आप असील ओल कम हो जाएगा तो यह प्रोट्न बाप निबुटर को रिडेक्शन कर देते हैं या फिर उसे बहार निकाल लेते हैं तो इससे भी इसका ट्रेटिवांट किया जा सकता है नेक्स्ट बार करते हैं पेप्टीकल सर्ल में क्या होता है इससि टिस्टमक ऐसे डामिन ओफ दर इंटेश्टिक ऐसे का देता है और डेमेंज क्यों होता है अब यहां पर SCL है तो SCL इसको बढ़न करता है तो वह गैस्टिक मुकोस नहीं है तो इसे बचातेगी बढ़न ना कर पाए अब गैस्टिक मुकोस नहीं है तो यह इसे जला देगा बढ़न कर देगा कि गैस्टिक मुकोस नहीं है तो अगर यह अगर यह अटेक करेगा तो क्या होगा एक्सकोलिटेड एक्सकोलिटेड होगा मतलब जैसे अपने नाखुन होती है तो नाखुन की कभी कोई खाल आती चाती है तो उसे अपने एक्सकोलिटेड बोलते है मतलब जो खाल का हटना यह तो होगा कि दव्वाल और फिस्टमक चेंज ने एक्सकोटेट अरिया अगरे नहीं है तो सबस्देख करेगा तो सबस्ते हो लिए और यह तो सबस्देख करेगा तो नहीं तो कोजिश को गया कि수्ट करना फेन गे। पेट में जाथ जाए है तो इसमें पहले बार जाता है जारण जैसे मैसुस होगी हाइरन का अब्जोब्स पाएगा, लेक्ष्ट बात करते हैं, ब्रॉट टैस्ट नेमिया के लिए के लिए, एंडुस्कोपी बाइपसी, अब ब्रॉट इकस्टी इत्रेटल गई देटल के में खाँ लट गई है, तो अब ऐंडूस्कोपी में क्या क्या करते हैं, मुह से पाइ को बागने तरी नेंज सकते हैं नेंस्ट बात करते हैं तो पहले किया अचら तो जो एस सेल किया होता है इसएक कर ना पी पीपी आइफ क्लिखन को दो उसे अब अगर आपन प्रोटिम पर इनिविटर देंगे इसको तो SEL कम हो जाएगा तो SEL इसको अटेक नहीं करेगा तो एक्सपोर्टेड एरिया या फिदर जो एप्लमेल पेन है वो नहीं होगा इसे खिट करें इसे एंटाइसिट देंगे तो यह अपना प्रोटिकल सेकेट हो गया यह सारे हो गया अपने इस तमक के डिसोडर्स नेक्स्ट वीडियों बात करेंगे अपने इसमोल इंटेस्टाइन एंड लार्ज इंटेस्टाइन के डिसोडर्स के बारे में